Hi friends, welcome to Exotic and Easy channel. आज मैं आपके लिए ब्रेकफास्ट की बहुत ही सिंपल रेसिपी लेके आई हूँ, दाल के पराठे, दाल के छिलकों के पराठे। I hope आपको ये अच्छे लगेंगे। स्टार्ट करते हैं हमारे छिलकों के पराठे बनाना। इसके लिए हमें चाहिए दो कप गेहूं का आटा, आधा कप बेसन, आधा कप कोई भी छिलके वाली दाल, हरी या काली भीगी हुई, तीन चार घंटे के लिए, और उसके छिलके अलग कर लेने हैं। इसके साथ ही एक छोटा प्याज चॉप किया हुआ, दो हरी मिर्च चॉप की हुई, एक टेबलस्पून हरा धनिया चॉप किया हुआ, आधा इंच अदरक का टुकड़ा ग्रेट किया हुआ, वन टीस्पून अजवाइन के सीड्स, वन टीस्पून अनारदाना, नमक स्वाद अनुसार, लाल मिर्च स्वाद अनुसार और दो टेबलस्पून देसी घी कुक करने के लिए। हमें दाल को कम से कम चार से पाँच घंटे के लिए भिगो के रखना पड़ेगा, या हम रात भर भी भिगो सकते हैं। ये मैंने रात को दाल भिगोई थी। अब मैंने इनको अच्छे से वॉश कर लिया है और इसके छिलके और दाल को अलग कर लिया है। पराठे में मैं एक चम्मच दाल भी डालूंगी क्योंकि उससे मेरे पराठों को एक अच्छा क्रिस्प और क्रंची टेस्ट मिल जाता है। हम कई बार दही भल्ले या मंगौड़े बनाते हैं दाल के और दाल भिगोते हैं और फिर हम छिलकों को फेंक देते हैं। तो जब भी कभी आप दही भल्ले या मंगौड़े बना रहे हैं दाल के और आपको छिलके फेंकने का मन नहीं है तो आप ये पराठे ट्राई कर सकते हैं। ये एक अच्छा ऑप्शन है ब्रेकफास्ट के लिए और छिलकों में फाइबर भी है, दाल में प्रोटीन भी है, तो एक अच्छा ब्रेकफास्ट का ऑप्शन है। तो हम अपना डो लगाना स्टार्ट करते हैं। इसके लिए हमें एक बाउल में दो कप गेहूं का आटा लेना है। इसके बाद हम इसमें हमारा हाफ कप बेसन का आटा ऐड करेंगे। अगर आप बेसन का आटा नहीं ऐड करना चाहते तो वो आपकी मर्ज़ी है, आप सिर्फ आटे से भी कर सकते हैं। फिर हम इसमें अपने दाल और छिलके डालेंगे दाल के, और साथ ही कटा हुआ प्याज, हरी धनिया, हरी मिर्च, अदरक और हमारे ड्राई मसाले जैसे कि अजवाइन, अनारदाना, नमक, लाल मिर्च पाउडर और वन टीस्पून के करीब इसमें हम देसी घी डालेंगे या कोई भी कुकिंग ऑयल। इसको डालने से हमारे पराठे अच्छे क्रिस्प और खस्ता बनेंगे। अब हमें इन सबको मिक्स करके एक अच्छा सा डो बना लेना है। जितनी पानी की ज़रूरत हो आप उतना पानी डाल करके इसको डो बना लीजिए। वैसे छिलकों में ऑलरेडी पानी है तो बहुत ज़्यादा पानी की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, सो देख करके पानी डालिएगा। जब ये डो एक सॉफ्ट डो बन जाए इस मटेरियल का, तो इसको हमें किनारे रखना है कम से कम पंद्रह से बीस मिनट के लिए रेस्ट करने देने के लिए। उसके बाद हम इसके पराठे बनाएंगे।
तो हम स्टार्ट करते हैं। हम एक पोर्शन लेंगे अपने डो का और उसको जैसे हम नॉर्मल रोटी या पराठा बेलते हैं वैसे ही हम आटा लगा करके उसको बेलेंगे और उस पर हम थोड़ा सा हमारा ऑयल अप्लाई करेंगे। फिर आप कॉर्नर पे एक थोड़ा सा कट लगा करके जो भी शेप, अगर आप स्क्वायर करते हैं, गोल करते हैं, जैसे भी आप पराठे बनाते हैं आप वैसे उसको कीजिए। मैं राउंड करती हूँ, मैं राउंड कर रही हूँ उसको। और मैंने जैसे कि बोला कि थोड़ा सा ये पराठा का डो सॉफ्ट है और इसमें दाल और छिलका काफ़ी है, तो इसको हैंडल करने में थोड़ा सा मुश्किल आएगी, बट प्रैक्टिस से हो जाएगा। सो, थोड़ा सा ड्राई आटा लगाते हुए हमें इसको बेलना है। फिर हम इसको तवे पे डाल के अच्छे से सेक लेंगे। मीडियम आंच पे सेकेंगे तो क्रिस्प और करारे बनेंगे हमारे पराठे। और दोनों साइड से जब तक ये गोल्डन ब्राउन हो हमें तब तक सेकना है। बाकी बचा हुआ हमारा जो डो है हम उसके भी पराठे बना लेंगे और इसको अच्छे से सेक करके हम सर्व करेंगे। हमारा पराठा अच्छे से सेकने लग गया है। अब हम इसके ऊपर थोड़ा ऑयल अप्लाई करेंगे और फिर इसको दोनों साइड से हम अच्छे से गोल्डन ब्राउन होने तक सेक लेंगे। और फिर आप इसको दही के साथ या बटर के साथ, जो भी आपको पसंद हो, आप उसके साथ इसको सर्व कर सकते हैं। चाहे सर्दी का टाइम हो चाहे गर्मी का टाइम हो, एंजॉय कीजिए दाल के छिलकों के पराठे। अगर ये आपको रेसिपी अच्छी लगी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को लाइक एंड सब्सक्राइब कीजिए। And thanks for watching Exotic and Easy Cooking.